हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhawan study point के अंदर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका SSC CHSL 2019 इसका आपका जो है वो डिस्क्रिप्टिव आपका हो चुका था, उसके आपके मार्क्स भी आ चुके थे, ठीक है। तो अब आपको पता भी लग गया होगा कि आपको Typing देने जाना है, पहली बात तो जाना ही है आपको, ठीक है। ऐसे मत सोचना कि मेरे डिस्क्रिप्टिव मार्क्स कम आ रहे हैं तो फाइनल सिलेक्शन मेरा होगा या फिर नहीं होगा। जिनके मार्क्स यहाँ पर कम आ रहे हैं उनको भी Typing में अगर आपका, अगर आप क्वालिफाई हुए हैं Typing के लिए आपको ज़रूर जाना चाहिए। उससे सपोज करिए आपका इस बार नहीं होता है तो नेक्स्ट बार आपका जो है आपको उसका एक्सपीरियंस आपके यहाँ पर मिलेगा आपको, क्योंकि अगली बार आप जो जब भी आप लोग Typing के लिए जाओगे तो आपको पता रहेगा कि कैसे कैसे Typing होती है, ऑनलाइन Typing कैसे होती है, क्योंकि पहले ऑफलाइन होती थी, इस बार आपकी Typing ऑनलाइन होगी इस बार, ठीक है। तो ऑनलाइन Typing और ऑफलाइन Typing में क्या अंतर होता है ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, वापस से आपको बता देता हूँ कि पहले ऑफलाइन Typing में क्या होता था कि आपको जो है एक आपको पैसेज दिया जाता था जो कि आपको एक ए फोर साइज पेपर पे दिया जाता था, उसको देख करके आपको टाइप करना होता था। ध्यान रखना, ऑफलाइन Typing में हमारी जो स्पीड होती है और हम लोग जो ऑनलाइन Typing करते हैं, जैसे हम लोग पीसी पर करते हैं या लैपटॉप पर करते हैं, जहाँ पर भी हम लोग Typing करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि हमारे, अ, स्क्रीन पर क्या होता है, एक पैसेज होता है और हम लोग उसको देख के टाइप करते हैं, इसे बोलते हैं हम लोग ऑनलाइन Typing, ठीक है। और ऑफलाइन Typing में क्या अंतर होता है, ऑफलाइन में क्या होता है कि आपको पेपर मिलता है, पेपर को देख के आपको, जैसे आपको मान लीजिए आपने पेपर सामने रख दिया, उसको देख देख के आपको टाइप करना होता है। तो ध्यान रखना, ऑफलाइन Typing में स्पीड कम आती है, ऑनलाइन Typing में स्पीड आपकी ज़्यादा आती है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा प्लस बेनिफिट है आपका कि पहले ऑफलाइन Typing होती थी और इस बार ऑनलाइन Typing है, तो आपकी थोड़ी बहुत स्पीड का फर्क तो आपको वैसे ही देखने को मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपके लिए बहुत अच्छा प्लस पॉइंट है। अब आप लोगों ने यहाँ पर देखो, मैंने आपको पहले टिप्स बताई थी बहुत सारी यहाँ पर कि आपको Typing में इंक्रीज कैसे करनी है आपकी स्पीड, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, I hope आपने वो देखी होगी, नहीं देखी होगी तो उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जाके जरूर देखना उसके अंदर। आज ही मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताने वाला हूँ जो आपके लिए एग्जाम सेंटर के अंदर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली हैं आपकी, ठीक है। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में ही बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आने वाली अपडेट भी आपको यहाँ पर मिलती रहे यहाँ पर। तो देखिए एक बार, तो मैंने आपसे क्या कहा था पिछली बार, आपको अगर याद होगा कि आप लोग जो है क्या करते हो, स्पीड पर ध्यान देते हो, आपके हाथ जो है ना, मतलब सोचते हैं कि यार मेरी, अ, एक्यूरेसी पर हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, हम लोग क्या करते हैं सिर्फ हम लोग Typing पर ध्यान देते हैं और सोचते हैं कि हमारी Typing स्पीड बहुत ज़्यादा आ जाए, पचास साठ पैंसठ आ जाए, ठीक है। लेकिन मैंने आपसे कहा था कि स्पीड अपने आप ही बढ़ जाएगी जिस दिन आप लोगों ने अपनी एक्यूरेसी पे यहाँ पर ध्यान दे दिया होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अपनी जो एक्यूरेसी है उस पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। और मैं आपको आज एक ऐसी टिप्स भी देने वाला हूं जो कि आपके एग्जाम में सेंटर के अंदर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी आपके लिए। देखो हम क्या करते हैं, घर पर हम लोग Typing जो करते हैं, ठीक है, उसमें वहाँ का माहौल अलग होता है और एग्जाम सेंटर पर जो माहौल होता है वहाँ का एग्जाम जो माहौल होता है वो थोड़ा अलग होता है। डिफरेंट क्या होता है कि यहाँ पर हम लोग Typing करते हैं तो ध्यान रखना हमारा पास में आसपास कोई नहीं होता है, या फिर हम लोग जो है बिल्कुल साइलेंट मोड में करते हैं। लेकिन वहाँ पर जो Typing होती है वहाँ पर ध्यान रखना आपके पास जो, अ, जो भी आपके स्टूडेंट होंगे बहुत सारे, ठीक है, जो आपके साथी होंगे वो भी यहाँ पर टाइप कर रहे होंगे, तो उनकी जो कीबोर्ड की खड़खड़ाहट की आवाज़ आपके कानों तक आएगी आपके, तो थोड़ा बहुत वहाँ पर डिस्टर्बेंस आपके साथ में होगा वहाँ पर। तो डेफिनेटली अगर डिस्टर्बेंस होता है तो स्पीड में थोड़ी सी आपको गिरावट देखने को मिलेगी। ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल स्पीड गिर जाएगी, लेकिन आप लोग जो घर पर करते हो Typing उससे थोड़ी सी आपकी स्पीड वहाँ पर गिरने को देखने को मिलेगी आपको। तो पहली बात तो आपको अपनी स्पीड को इतना रखना है कि आपको कम से कम 45 से तक तो आपको स्पीड को ले जाना पड़ेगा आपको, ठीक है। 40 से कम अगर आपकी स्पीड आ रही है तो आपको वहाँ पर थोड़ा सा आपको रिस्की मामला रहेगा आपके साथ में। मैं आपसे साफ कह रहा हूँ, ठीक है। कुछ नहीं बोलेंगे सर हमारी 35 आ रही है तो हम लोग 35 वहाँ पर आ जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपकी यहाँ 35 आ रही है तो डेफिनेटली वहाँ पर स्पीड आपकी कम ही आएगी आपकी, ठीक है। वो तो बहुत, अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा है आपका, अगर आपका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा है तो बात अलग है, बाकी वो बहुत ही रेयर चांस में होते हैं। लेकिन आपको कम से कम 40 प्लस या 45 प्लस आपकी स्पीड होगी तो ही आप लोग वहाँ जाके एग्जाम क्लियर कर पाओगे आप लोग, ठीक है, क्योंकि वहाँ का माहौल यहाँ का माहौल अलग होता है। दूसरी बात देखिए एक बार, तो पिछली वीडियो मैंने आपसे कहा था कि अगर आप लोगों ने एक्यूरेसी पर ध्यान देते हैं, मैंने कहा था कि अगर आपकी स्पीड अभी 25 की अभी आ रही है, 30 की भी स्पीड आ रही है, और अगर आप लोग एक्यूरेसी आपकी अगर 100% आ रही है ना, तो मैं डेफिनेटली कह रहा हूँ कि आपकी जो 15-20 दिन पहले मैंने वीडियो बनाई थी और उससे लेकर के अब तक आपकी स्पीड यहाँ पर बढ़ चुकी होगी अगर आपने एक्यूरेसी पर काम किया होगा तो। मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि कितने स्टूडेंट ने जो मैंने पिछली वीडियो बनाई थी उसके बाद में आप लोगों ने अपनी एक्यूरेसी पर यहाँ पर ध्यान दिया और आपकी स्पीड यहाँ पर ऑटोमेटिकली बढ़ गई होगी होगी। क्योंकि देखो होता क्या है, अगर हम लोग एक्यूरेसी पर ध्यान देते हैं तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है हमारी स्पीड पर। बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि सर हमारी स्पीड कम आती है अगर हम एक्यूरेसी पर ध्यान देते हैं तो। भाई देखो फ़र्क क्या पड़ता है मैं आपको बताता हूँ, और डबल स्पीड फ़र्क पड़ता है, थोड़ा फ़र्क नहीं पड़ता है, 2 टाइम्स आपका फ़र्क पड़ेगा अगर आप एक्यूरेसी पर, अब भी आपके पास टाइम है, क्योंकि ऐसा तो होगा नहीं आपकी स्पीड बिल्कुल जीरो होगी, आपकी स्पीड अब भी मुश्किल से, अगर जो स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी स्पीड 30 आ रही है, 35 आ रही है, ठीक है, या 25 प्लस आ रही है, उनके लिए बता रहा हूँ आपको, अब भी आप लोग कर सकते हैं, अभी भी आपके पास में थोड़ा टाइम है। तो आपको क्या करना है देखिए एक बार, सबसे पहले आपको अपनी एक्यूरेसी पर ध्यान देना है। एक्यूरेसी पर ध्यान देने से क्या फ़ायदा होगा वो आपको बताता हूँ। देखो सपोज करिए आप लोगों ने एक पैसेज टाइप किया, ठीक है, और उसके अंदर आप लोग, चाहे आपकी स्पीड स्लो है कोई दिक्कत नहीं है, आपकी स्पीड स्लो है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप लोग लगातार टाइप करते जा रहे हैं, टाइप करते जा रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी होगी तो आपको बैक स्पेस का यूज़ नहीं करना पड़ेगा, और अगर आप लोग एक्यूरेसी अगर आपकी ठीक नहीं होगी तो आप क्या करोगे, बार बार आप जो है बैक स्पेस का आप लोग यूज़ करोगे, उससे क्या होगा, एक तो आपको उसको मिटाने में टाइम लगेगा, फिर वापस उसको रीटाइप करने में टाइम लगेगा, तो आपका डबल टाइम वहाँ पर कंज्यूम होता है, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि आपकी एक्यूरेसी अगर अच्छी होगी तो आपकी स्पीड कम भी होगी ना, तो भी आप लोग उन स्टूडेंट से आगे निकल जाओगे आप लोग, ठीक है। और अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी होगी तो धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करोगे आप लोग 10 दिन, 12 दिन, 15 दिन, 20 दिन, मैं कह रहा हूँ आपकी स्पीड भी बढ़ेगी, आपकी एक्यूरेसी भी अच्छी आएगी और आप लोग सिलेक्शन लेकर भी आप लोग जाओगे। अगर आप लोग यहाँ तक पहुँचे हैं, अगर आपके नंबर अच्छे आ रहे हैं और फिर भी आप लोग फेल हो जाते हो, तो फिर आपकी सबसे बड़ी आपकी जो है ना ये टेंशन आपकी ज़िंदगी भर रहेगी आपके, ठीक है, कि मैं यहाँ तक मैंने प्री पास किया, मैंने डिस्क्रिप्टिव पास किया, वहाँ भी अच्छे मार्क्स आए मेरे, और फिर मैं Typing में रह गया। तो ध्यान रखना, वैसे ही बहुत तगड़ा कॉम्पिटिशन का ज़माना है, अगर आपको मौका मिला है तो आप लोग उसको क्रैक करना ही करना है आपको, ठीक है। और दूसरी बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको पता है कि एग्जाम के अंदर क्या होता है कि आपको वहाँ पर टाइम मिलेगा, जो भी आपका टाइम होता है, ठीक है, तो आप लोग टाइप करते हो वहाँ पर, तो ध्यान रखना है अभी घर पर आपको क्या करना है, अभी आपके लास्ट टाइम आपका बच रहे हैं, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि Typing के लिए आपको कम से कम डेली एक समय के अंदर, पहले मैं कम बोलता था लेकिन अब क्या करना है, डेली एक समय के अंदर कम से कम आपको जो है वो आधे घंटे आपको Typing करनी है। ये मैं आपसे क्यों कह रहा हूँ, लास्ट मैं बता रहा हूँ लास्ट टाइम, लास्ट टाइम में आपको क्या करना है, अब जो आपके लास्ट टाइम बच रहा है ये वाला, इसमें क्या करना है आपको एक समय के अंदर आपको 30 मिनट तक लगातार Typing करनी है, आपको 30 मिनट Typing करनी है, वो भी लगातार करनी है। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके Typing करते करते हाथ दर्द या उंगली दर्द करने लग जाती है। तो अगर आपकी स्पीड बहुत अच्छी होगी या फिर आपकी मान के चले कि आपकी हैबिट अच्छी होगी ना, तो आपको वहाँ पर ये इन छोटी मोटी समस्याओं का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा आपका, ठीक है। वरना बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, शुरू में उनकी स्पीड बहुत अच्छी होती है लेकिन जैसे ही टाइम बीतता जाता है उनकी स्पीड उंगली में दर्द हो जाता है और वो Typing होगा थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है उनको। तो इसलिए अभी कम से कम आपको 30 मिनट की आपको प्रैक्टिस करनी है ताकि आपको वहाँ पर बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आए आपको, ठीक है। एक साथ आपको प्रैक्टिस करनी है आपको 30 मिनट तक लगातार। और एग्जाम माहौल के अंदर जब आप लोग Typing दे रहे हो तो वहाँ पर आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, आपको ये सोचना है कि हाँ I can do it, मैं कर सकता हूँ आराम से। अगर आप घबराओगे तो ध्यान रखना आपकी उंगलियाँ हाथ पर आपके कांपेंगे और आपकी स्पीड वहीं पर ही गिर जाएगी। कॉन्फिडेंस लेवल आपका वहाँ पर बहुत हाई होना चाहिए, याद रखना आप लोग बिल्कुल भी घबराना नहीं है। आप ये सोच के जाना कि हाँ मैंने बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर ली है, अब मुझे कोई भी नहीं हरा सकता। और मैंने आपसे पहले भी कीबोर्ड के लिए कहा था, अगर आपने वो अप्लाई नहीं किया है तो ध्यान रखना कीबोर्ड आपको कम से कम घर पर अगर आपके 2-3 कीबोर्ड है तो उन पर आपको प्रैक्टिस करके जाना, अगर नहीं है तो अपने दोस्त से लेना आप लोग, क्योंकि होता क्या है कि हमारे पास जो कीबोर्ड होता है हम लोग उसके इको फ्रेंडली होते हैं, ठीक है, हमारे लिए बहुत आसान होता है। मैं आपसे कह रहा हूँ कि एक बार अपने फ्रेंड का किसी का भी दूसरा कीबोर्ड लेके देखो, थोड़ा बहुत आपको उसमें डिफरेंस क्रिएट देखने को मिलेगा आपको। तो कम से कम 2 से 3 कीबोर्ड पर आप लोग प्रैक्टिस करके जाना, क्या पता आपको वहाँ पर कैसा कीबोर्ड मिल जाए, आपको रफ कीबोर्ड मिल जाए, आपको थोड़ा सॉफ्ट कीबोर्ड मिल जाए, वो वहाँ पर डिपेंड करेगा आपको। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि 2-3 कीबोर्ड आप लोग प्रैक्टिस करके जाना। ये लास्ट टाइम की प्रैक्टिस आपको बता रहा हूँ कि आपको ये लास्ट जो आपको टाइम बच रहा है इसके अंदर क्या करना है ताकि आप लोग गलती वहाँ पर नहीं करो। आप लोग बहुत सारे स्टूडेंट इसी के कारण फेल होते हैं, वो घर पर उनकी बहुत अच्छी स्पीड होती है लेकिन एग्जाम के अंदर पता नहीं उन्हें क्या हो जाता है, वो Typing फेल होते हैं। उसका कारण यही होता है, एक तो आपका यहाँ पर कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल गिर जाता है यहाँ पर जाके, ठीक है, ऊपर सा एक आपका ये कीबोर्ड का फ़र्क पड़ जाता है यहाँ पर, ठीक है, और एक आप लोग ये आधे घंटे आप लोग यहाँ पर प्रैक्टिस करके नहीं जाते हो, इसीलिए वहाँ पर आपके क्या होता है कि उंगली के अंदर आपका प्रेशर पड़ता है और फिर आप लोग वहाँ पर थोड़ी सी आपकी स्पीड धीरे धीरे कम हो जाती है, और फिर अगर स्पीड हम लोग बढ़ाते हैं तो हमसे फिर गलतियाँ होना स्टार्ट हो जाती है। तो आपको गलती भी नहीं करनी है, स्पीड भी आपको मेंटेन रखनी है। तो कम से कम आपको लास्ट में आपको 30 मिनट तक लगातार आपको Typing करने की ये हैबिट आपको डालनी है। ये हैबिट डाल लोगे तो आपकी गलती होने के चांस बहुत ही कम रहेंगे आपके, ठीक है। तो बस आप लोग अपनी प्रैक्टिस करते रहो, सभी को यहाँ पर बहुत बढ़िया बेस्ट ऑफ लक। बस आप लोग अपनी पढ़ाई करते रहो, Typing करते रहो, ठीक है।
और बीच में हो सके आप लोग, मैं आपसे ये कहूँगा दस मिनट पंद्रह मिनट आप लोग जो है ऑफलाइन Typing आप लोग कर लेना, आपकी वहाँ नहीं आएगी, आपकी Typing तो ऑनलाइन ही होगी, लेकिन ऑफलाइन Typing से भी आपका बहुत फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। ये आपके देखो ये एक्स्ट्रा है, ये आप लोग मत करना, चलो कोई दिक्कत नहीं है। अगर जिनकी स्पीड पहले से बहुत अच्छी आ रही है तो उनके लिए बता रहा हूँ, बाकी आपको ये करने की जरूरत नहीं है, छोड़ो आप तो, आप तो इस पर फोकस करो अभी तो, ठीक है। आप तो इस पर फोकस करो, ऑनलाइन Typing करो। आप लोग बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं यहाँ पर, वो बिल्कुल फ्री हैं, कोई चार्ज नहीं है। आप लोग साइट देखना, आप लोग डाल देना ऑनलाइन Typing, वहाँ पर आपको मिल जाएंगी चीज़ सारी, ठीक है। तो I hope ये वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई है तो एक बार इसको वीडियो को लाइक जरूर करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, ओके thank.